मेरी सुंदर्ता की बात कर रहे थे जब मेरी पत्नी खुस होती है तो कहती ही तुम मेरे सोना हो तुम मेरे चांदी हो तुम मेरे मोटी हो तुम मेरे धन हो और मोधी जी कहते हैं काला धन जबत होगा ताली बजाओ सांस लेना है और मौधी जी कहते हैं काला धन जब्त होगा रब तो कहते हैं कि काला धन जब्त भी होगा और सारवजनिक भी होगा बहुत दिक्कत है भाई साब मैं क्या बता हूँ राखी सावंत का सुवेंबर जब टीवी पे आता था हमारे गाउं का हर बूढ़ा चस्मा पोच के टीवी का गुम बैठ जाता था हमने कहा बाबा इस उमर में स्वेंबर से क्या ले ना देना बोले बेटा जब तक सांस है तब तक आस है और ये स्वेंबर में कौन धनुस तोड़ना इसमें तो अपना भी चांस है बिदायक जी सांसत जी मंतरी जी जितनी बड़ी बड़ी प्रतिवाएं बैठी हैं मैं आपको प्रणाम करता हूँ और मैं एक बात आप से सेर करना चाहता हूँ डाक्टर कुमार विश्वास के साथ हम पहली बार अहम्दाबाद सरदार पटेली स्टेडियम में कविता पढ़ने गया मैं पहली बार गया सवभागय से उस दिट डाक्टर कुमार विश्वास का जन्म दिन था और अमिश साह जी उस समय अहम्दाबाद के महापावर थे और मोदी जी उस समय गुजरात के मुख्य मंतरी थे जैसे आप लोग बैटके सुन रहे हैं न विधायक सांसा वैसे वो लोग भी सुने पर वो लोग सीरियसली सुने देखो आज कहाँ पहुझ गया आप भी सीरियसली सुनो क्योंकि हम लोग तो ऐसा है कि अगर ठीक नहीं सुनेंगे तो हम टिकिटी नहीं मिलने देंगे दुबारा कभी सब कर सकता है इतिहास लिखता है लादेन मैं तो भाई साब हिंदुस्तान के लावा विश्व के जारा देशों में कभीता पढ़ा हूँ अमेरिका के तो बावन सहर में कभीता पढ़ा 1980 में पहली बार अमेरिका गया मैं हवाई जयाज नहीं देखा था हवाई जयाज बहुत देर तक सड़क में चलता है हमको लगा ठक दिया एयर होस्टर्स को बिलाया और कहा भोजी भोजी परदेश का मामला इस जिस से बात करना चाहिए मैंने का भोजी पैसा हवाई जयाज के लिए सड़के सड़क ले जा रहें बोले नहीं रनवे है थोड़ी देर बाद टेक अफ होगा थोड़ी देर बाद हवाई जयाज उड़ा एक दूसरी एयर होस्टर्स आई हमने का का की का की उसका उमर ज्यादा था एयर इंडिया का था ताली बजाओ सांस लेना है कि बो कुमार विश्वार तो हवेजाज वाले कोई अपन तो बसेडू बसेडू तो हमने कुमार को फोन किया भाई ये डोमेस्टिक में बैठने का सिस्टम क्या है बोले कुछ नहीं टिकेट कटाओ घंटी बजाओ खाओ सब टिकेट में जुड़ा है ऐसा बोलकर इंडिया में इ कुमार तो पानी का नहीं लगता यह जो भंडारा खोले हो ना इसका लगता है उसकी तरफ देखा तो लगा इसको कहूं देखा है अच्छा मैं बोले तुम राम प्यारी हो क्या बोले आप तो पहचान लिए मैं तो आपकी घर बरतन मानती थी तो यह का का मैं बोले बड़ बड़ बड़ गया है काम तो ही है मैं बोले राम प्यारी तुम्हारे साथ हमारे उगाओं का ट्रेक्टर चलाने वाला ड्राइबर भी भागा था ना समारू वही तो जहाज को चला रहा है बड़ी दिक्कत है भाई साहब लादेन मरा हम भूट यह हमारी सुंदरता की बहु वो अमेरिका में बैठे बैठे देख सकता है किस देश के किस सहर के किस गाओं के किस घर के किस कमरे में कौन आदमी का कर रहा है तब से न हम नहा सक रहे हैं ना सो सक रहे हैं यहां इस नाम करे गरीब सुदामा और वहां हुसन का दीदार करे अबामा हुसन सांस लेना है कविता के लिए कोई कठिन सब्द नहीं लगते सरल सब्दों में भी कविता बनती जैसे बच्चे केजी में पढ़ते हैं अमर घर चल चल अमर घर चल ऐसे पढ़ते हैं नेता चल दिल्ली चल पटना चल टोपी लगा कुर्ता पहन मंत्री बन हवाला कर घोटाला कर तिहाड जा नेता चल इसके बाद मैं सांस लेता हूँ नेता चल दिल्ली चल पटना चल टोपी लगा कुर्ता पहन मंत्री बन हवाला कर घोटाला कर तिहाड जा वापसा तोपी लगा कुर्टा पहन मंत्री बन पाठ दो लालू उट चारा खा दूद दूद गरम कर गरम कर रबडी बना रबडी रख कुर्सी पर जेल जा वापसा रबडी हटा बेड़ जा कुर्सी पर और जो लड़कियां अपनी किताबों में अमीर और सल्मान के फोटो दबाती हैं उन्हीं लड़कियों की साधी अक्सर जेठा लाल से हो जाती है संकट है क्या करोगे मैं एक बात कहना चाहता हूं बेटी जिंदकी के कितने किरदारों को जीती है वो बेहन होती है पत्नी होती है प्रेमीका होती है माँ होती है सास होती है लेकिन होती है बेटी मेरी बेटी 36 गर सासर में जिला अधिकारी है मैं चार पंक्तियां उस तक पहुचाता हूँ के फली फूली टहनियां जड़ों के तरफ मुड़ी रहती है अरे बेटियां कहीं भी रहें माबाप से जुड़ी रहती है बच्चों के साथ माबाप बेटों के साथ माबाप रहते हैं उन्हें आभास होता है और बेटी सास समुंदर पार अमेरिका में हो और मा मौरोवी में खास दे तो बेटी को एहसास होता है यह बेटी है बेटी से बड़ी ताकत सक्ति किसी के नहीं होती इसका मतलब यह नहीं है कि बेटे कोई काम के नहीं है रात के जारा बजे नीबू अधरक लाना हो तो बेटे ही लाते हैं उनका भी रोल है ऐसा नहीं है लेकिन एक बात मैं फिर भी कहना चाहता हूं राजिस्तान में एक कवी रहे सुरन दुबे सब मंच जानता है वो साब एक जन्वरी को उनका निधन हो गया विकीपीडिया जैसे एथेंटिक सोसल मीडिया ने मेरी फोटो लगा कर चछतीस गड़ में समचार जारी कर दी कि सुरन दुबे का निधन बेमे तरह में अंतिम संसकार मैं सुबे सो के उठा तो मेरे दर्वाजे में लोग टावल गमचा लेके रो रहे थे बोले क्या बोले दुबे जी निपट गए भीया अचुप ये हास का कोकड़ा है ठहाका का परिंदा है टेंसन में मत रहना बाबू टाइगर अभी टाइगर अभी टाइगर अभी एकने मेरी पत्नी को फोन किया सुने दुबे जी निपट गए मेरी पत्नी बोली हमारे ऐसे भाग गए कहा है बाबू रात को आए है पनीर खाए है पीजा उनका पसंदीदा है टेंसन में मैं हूँ कि ये टाइगर अभी टाइगर अभी एक खड़ा था तू कैसे खड़ा है रहे लकड़ी टाल बाला हूँ दो किन्टर लकड़ी समसान में फेक काया हूँ तुम्हारे जलने के लिए अब तुमने जलोगे तुम्हारे बदलें कौन जलेगा क्योंकि समसान की लकड़ी वापस तो आनी सकती जलना तो आपको पड़ेगा मैंने कहा चुप यह हास्स का कोकड़ा है ठागा का परिंदा है टेंसर में मत रहना बाबू टाइगर अभी जिन्दा और रागाने के लिखा है कि मैं कभी मरूंगा नहीं क्योंकि कभी कोई ऐसा काम करूंगा नहीं यह बहने बैठी है चार पंक्तियां आज की रात मौरोवी में इनको देता हूँ कि यह राखी का रक्षा सूत्र है भाई दूच का टीका है तीजा की कहनी है अरे वो भाई क्या मरेगा जिसकी इतनी सारी बहन है चिलाते रहा तूँ उतना मैं दुहराते रहूँगा कि मैं हसी का खजाना हूँ हाथ से का कोकड़ा हूँ ठाका का परिंदा हूँ टेंसन में मत रहना टाइगर अभी दोनों हाथ उठा के एक बार लंबी सांस लेना है एक कभीता मैं आपके बीच रखना ता हूँ छोटी सी ज़्यादा बड़ी आपका टेस्ट नहीं लोंगा मैं मोदी जी बहुत महत्वपून आदमी है इसमें दोमत नहीं है मैं भी उनकी विचारधारा से जुड़ा हूँ इसलिए भी महत्वपून है बहुत फरक पड़ा लोग अक्सर बोलते हैं मेरे को कि मोदी के आने से क्या फरक पड़ा मोदी के आने से क्या फरक पड़ा बार बार लोग आपसे कह रहे थे कि गुजराती भाशा है गुजराती है भासा कभी संकट नहीं बनती भासा कभी संकट नहीं बनती एक निता दिल्ली में भासन कर रही थी नाम नहीं लूंगा नहीं तो आप समझ जाएंगे मैं सोनिया गांधी की बात कर रहा हूँ हमारे डेश में जो नर्माडा योजना है ताली बजाओ सांस लेना है हमारे डेश में जो नर्माडा मेडम नर्मादा नहीं है नर्मदा है नर्मदा वही कह रहे हैं यह भाजपा वाले बोलते हैं हम कुछ किये नहीं कुछ किये नहीं हम एक नया राज्य बनाए तेल लगाना मेडम तेल लगाना नहीं है तेलंगाना है भासा कभी कोई संकट नहीं बनती इसलिए कहना चाहता हू जितने लोग यहां बैठे हैं एक सो दिन में बीस बार अब एक डालाग बोलते है टाइम नहीं है हर कोई बोलता है भाई साथ टाइम नहीं है टाइम नहीं है टाइम नहीं है और हमारी आबादी एक सो पैतिस करोड हो गई टाइम नहीं है तो इतनी तो टाइम मिल जाए तो कितनी टाइम नहीं है जिसको देखो टाइम नहीं है बच्चा पैदा होते ही फेरेक्स क्या है लोगों को जब तरक खोजना होता है न तो कुद तरक करते है एक मेरे को मिल गया बोले इस बार बहुत ठंड पढ़ रही है मैं बोले हाँ पढ़ तो रही है जानते हो क्यों पढ़ रही है नहीं मालूम मोदी के कारण मोदी के कारण उसके कारण क्यों ठंड पढ़ रही है जब से कास्मीर को भारत में मिलाया है न ठंड बढ़ गई है अब क्या करोगे भाई साब, उतर्क वालों के पासाथ बात करने का कोई तूकी नहीं है, अभी अभी एक समाचार आया कुमार जी, मुदी जी ने इस्टेटमेंट दिया कि मैं अब आगरा जाने वाला हूं, आगरा में जाकर मुदी जी बोलेंगे, न मैं आगरा आया हूं, न कुछ गया है अगर अगर खुदेगा और कहीं साब मैं तो यह कहता हूँ कि हम जितना खो देंगे आप उतना खो देंगे अगर दुबई भी खो देंगे तो उसके अंदर से दुबई ही निकलेगा बहुत फरक पड़ा मोदी के आने से बहुत फरक पड़ा मोदी के आने से मोदी के आने से डर के मारे पाकिस्तान में हगीस की बिक्री बढ़ गई ताली बजाओ सांस लेना है मोदी के आने से डर के मारे पाकिस्तान में हगीस की बिक्री बढ़ गई चीन की छोटी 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 आँखें उसके नाक पे चड़ गई जो अमेरिका मोदी को नई देता था वीजा उसने कहा आजा जीजा, खाले पीजा, ले जा ले वीजा अमेरिका हिंदुस्तान से घबराने लगा है और जापान भरत की टेकनोलाजी को पहचानने लगा है बहुत फरक पड़ा मोदी के आने से कोईले का रंग साफ हुआ है, हर गरीब के साथ इंसाफ हुआ है सुन्य रुपे में खाता खुल जाता है और याकूब जैसा तंकवादी फासी पे लटक जाता है बहुत फरक पड़ा मोदी के आने से और इस तना भी फरक पड़ा कि आद देख रहे हैं पूरे देश में अमन्चैन है और ये मैं कहना चाहता हूँ कि कौसिल्या 36 गड़ की बेटी उनके बेटे राम और जहां राम ने जनम लिया वहां बाबर का क्या काम जहां राम ने जनम लिया वहां बाबर का क्या काम वर्सों का ये यक्ष प्रस्न उत्तर हमने बतलाया है और जहां राम ने जनम लिया मंदिर वही बनाया है हम अक्षच चावल कुमकुम रोली बंदन चंदन वाले हैं हम आच्छा चावल पुमकुम रोली, बंधन छंदन वाले हैं, हम दुरवा हैं, हम बिलवस पत्र, हम दूर दही शकर, शहद हम ही पंचामरित हैं हम कपूर की आरती हम एका दसी का भृत हैं हर हर बोले बंबं भोले हम बंबं भोले वाले हैं दोनों हाथ उठा कर बोलो अब हम यमुना आने वाले हैं